हेलो एब्रीवन वेल्कॉम बैक तो न्यू लेशन तो दिस बीटिफल प्लाट्फरम दुवेल्स दहाब मेकानिकल एंगिनिरिंग इसका मतलब अगर मैं आपको आसान भासा में समझाओं तो यह होता है कि जब हम कार्बन एड करते चलते हैं आईरन के साथ तो उसका स्ट्रेंथ क्यों बढ़ते जाता है ठीक है तो इसे समझाने के लिए थोड़ा सा केमेस्ट्री का समझ आपको जरूरत पड़ेगा थोड़ा आं तो भाई जो आईरन होता है न हां जब हमारा कार्बण जब आरन से इंक्लीूशन किया नहीं जाता है उससे पहले जो आईरन का भाई मॉलिकुल रहते है आपसे बढंड बनका रहते तो यहां पर मैंने दिखायाए आप लोग का आघ्राम से दिखिए यहां पर उन लोगों का bond आपस में connected है तो ये iron molecule आपस में bond से connected है तो जितना strength उन लोगों का होना चाहिए था उतना है लेकिन जब हम includes कर देते हैं क्या carbon तब क्या होता है देखो थोड़ा तब यह आपको आराम से समझ में हाँ अभी थोड़ा इसे zoom करके देखते हैं अराम से अभी यहाँ पर तो था जितना था ठीक है यहाँ पर पहले से जितना था वो तो bonding है अभी भी यह भी है यह भी है यह तो है लेकिन carbon में जब insert कर दिया उसके वदलत क्या होने लगा और और चार bond create होने लग गया एंड हमको यह पहले से ही पता है जो मलिकुल मलिकुल के बीच में जितना strong bonding होगा और जितना ज्यादा bonding होगा उतना ही उनलोग का strength ज्यादा होगा ठीक है तो अगर bond ज्यादा create हो रहा है तो इस कारण से strength भी ज्यादा होते जा रहा है and because of this is only adding carbon into the iron increases the strength इसलिए जितना हम carbon मतलो 6.67% तक जितना जितना बढ़ाते चलेंगे carbon quantity into the iron उसका strength बढ़ते ही जाता है ठीक है यह था हमारा आज का simple सा थोड़ा सा informative वीडियो ताकि आप लोग का थोड़ा base बने and जो थोड़ा थोड़ा question वो simple सा question पूछते रहते हैं कहीं कहीं so वो सब question का आप answer दे पाया आरम से ठीक है तो यह हमारा चोटा सा प्रयास है अगर आपको यह अच्छा लगता है तो definitely you guys can share with share this video with your friends and अगर और कुछ भी आप पढ़ना चाहते हों comment किजिए and अगर अच्छा लगा तो like जरूर किजिए and definitely don't forget to subscribe the channel so I will back with another new lesson till then take care bye